हेलो एवरीवन, जैसे कि आपको अपनी स्क्रीन पे क्वेश्चन दिख रहा है, हमें इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। चलिए सबसे पहले हम इस क्वेश्चन को देख लेते हैं। इस क्वेश्चन में हमारे पास क्या है, सिक्स मल्टीप्लाई एट इक्वल दिया गया है हमारे पास
फिफ्टी सिक्स के इक्वल है।
टू मल्टीप्लाई टू इक्वल दिया गया है हमारे पास सिक्स के, थ्री मल्टीप्लाई सेवन इक्वल दिया गया है हमारे पास ट्वेंटी एट के। और हम इस क्वेश्चन में क्या फाइंड करना है, फोर मल्टीप्लाई सिक्स किस चीज़ के इक्वल होगा, ये हमें यहाँ पे फाइंड करना है। चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए मैं आपको 10 सेकंड्स दे देता हूं। अगर आप इन 10 सेकंड्स के अंदर अपना आंसर निकाल देते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में टाइप करके बता सकते हैं। चलिए आपका समय शुरू होता है अब। अगर आपने इन 10 सेकंड्स के अंदर अपना आंसर निकाल दिया है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में टाइप करके बता सकते हैं। चलिए अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। अगर हम सिंपली सिक्स मल्टीप्लाई एट करते हैं तो जो कि होता है हमारे पास 48, और 48 में अगर हम 8 को प्लस कर देते हैं तो ये वाला 8 अगर हम प्लस कर देते हैं तो हमारे पास इक्वल होगा 56 के। चलिए नेक्स्ट में भी हम यही चेक कर लेते हैं। नेक्स्ट में हमारे पास अगर 2 मल्टीप्लाई 2 करते हैं जो कि होता है हमारे पास 4, और 4 में अगर हम ये वाला 2 प्लस कर देते हैं तो हमारे पास इक्वल होता है 6 के। यानी कि जो आपको ये नंबर दिख रहे हैं ये नंबर हमारे पास मल्टीप्लाई होने के बाद प्लस हो रहे हैं। चलिए नेक्स्ट में भी चेक कर लेते हैं। नेक्स्ट में हमारे पास क्या होगा, थ्री मल्टीप्लाई सेवन जो कि होता है हमारे पास ट्वेंटी वन, और ट्वेंटी वन में हमें प्लस करना है सेवन को जो कि होगा हमारे पास ट्वेंटी एट। लास्ट में भी यही सीक्वेंस हमारे पास यूज होगा। इसमें भी हमें सबसे पहले मल्टीप्लाई करना है फोर मल्टीप्लाई सिक्स जो कि होगा हमारे पास ट्वेंटी फोर, और ट्वेंटी फोर में हमें प्लस करना है सिक्स को, ट्वेंटी फोर प्लस सिक्स जो कि होगा हमारे पास थर्टी। जहां पे आपको क्वेश्चन मार्क्स दिख रहे हैं वहां पे हमारे पास क्या आएगा, थर्टी आएगा। अगर आपने पहले इस क्वेश्चन को सॉल्व कर दिया है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में टाइप करके बता सकते हैं।